Brought to you by Agilus Diagnostics.
Agilus Diagnostics.
मेरा असली संसार तो वही है जब मैं अपने पिता के पास बैठी होती, जब वो कोई बात समझा रहे होते। कितनी चीज़ें जो हम इसलिए उनकी कद्र नहीं करते क्योंकि वो हमें इतने सहज रूप से मिल जाते। मुझे लगता है मैं बहुत लकी थी कि चाहे मे, मेरे माँ बाप ने ही मुझे अंग्रेज़ी में पढ़ाया, मैंने नहीं चुना।
साहित्य से आपका लगाव कैसे हुआ और अंग्रेजी साहित्य का अध्ययन करते हुए आप हिंदी कविताओं की तरफ कैसे आई?
नहीं, अंग्रेज़ी का अध्ययन करना तो ऐसे ही है जैसे कोई मैथमेटिक्स का अध्ययन कर ले या फिजिक्स केमिस्ट्री का कर ले। वो एक बाहर की चीज़ रहती है, मन के अंदर तो नहीं जाता। और जिस समय मैंने अंग्रेज़ी की पढ़ाई की उस समय तो हमारा कोर्स बहुत ही बकवास था। इसमें ग्रीक लिटरेचर था, अंग्रेज़ी लिटरेचर था, लेकिन भारतीय लिटरेचर नहीं था। अगर अंग्रेज़ी साहित्य में ग्रीक क्लासिक्स की पढ़ाई हो सकती है, फ्रेंच राइटर्स की पढ़ाई हो सकती है, अगर हम अपने कॉलेज में फर्स्ट ईयर में प्लूटार्क को पढ़ सकते हैं और शेक्सपियर को पढ़ सकते हैं, सैमुअल बेकेट को पढ़ सकते हैं, तो मुझे नहीं समझ में आता कि हम टैगोर को क्यों नहीं पढ़ सकते थे, हम तकशी पिल्ले को क्यों नहीं पढ़ सकते थे। इस कितने ही मतलब अंग्रेज़ी साहित्य पढ़ते हुए मुझे मतलब विडंबना ये कि I was a good student, लेकिन मुझे लगता था कि नहीं, मेरा मुझे असली चीज़, मेरा असली संसार तो वही है जब मैं अपने पिता के पास बैठी होती, जब वो कोई बात समझा रहे होते। तो जो हमारा संस्कारिक मन है, ये बहुत मजबूत चीज़ है। ये कोई अमेरिकन मन नहीं है, रूटलेस मन। मेरे कितने अमेरिकन मित्र हैं, इवन यूरोपियन मित्र हैं, जो इस चीज़ के लिए ईर्ष्या करते थे कि तुम्हें पता नहीं तुम कितने लकी हो कि तुम्हारे पास एक सहज विश्वास का संस्कार है।
तुम ईश्वर के पास जा सकते हो, बात कर सकते हो। और हमारी सभ्यता में कोई भी ऐसी चीज़ नहीं, जबकि ये लोग क्रिश्चियंस थे, पर इनके लिए कोई भी उपस्थिति ऐसी जीवंत उपस्थिति नहीं थी कि ये उससे बात कर सके। तो जो हमारा सेल्फ है, कितनी चीज़ें जो हम इसलिए उनकी कदर नहीं करते क्योंकि वो हमें इतने सहज रूप से मिल जाते, अगर वो हमसे छीन ली जाए, जैसे इन यूरोपियंस से जब ये भारत आते थे, भारत के आश्रमों में जाते थे या भारत की फिलॉसफी की किताबें पढ़ते थे, और फिर ये अपना जीवन छोड़कर कन्वर्ट हो जाते थे, भारत में ही रहने लग जाते थे। मतलब हम अपने भारतीय बच्चों की बात तो करते हैं जो विदेश में चले जाते, लेकिन ऐसे लोग जो जिन जिनके अंदर पश्चिमी सभ्यता का दिया हुआ इतना वैक्यूम है कि वो उसको खोजते खोजते भारत में आ जाते, फिर यहीं बस जाते। तो मुझे लगता है मैं बहुत लकी थी कि चाहे मे, मेरे माँ बाप ने ही मुझे अंग्रेज़ी में पढ़ाया, मैंने नहीं चुना, लेकिन क्योंकि मैं उनकी बच्ची थी तो मुझे अपनी भाषा में लौटना ही था।